CAB और NRC के खिलाफ मैंने अपनी राय जाहिर की है।
तो क्या इसको पार्टी से बगावत नहीं माना जाए?
अब आप जो समझिए, मैंने तो अपनी राय रख दी है भाई। मैं बिल्कुल स्पष्ट कर चुका हूँ कि आने वाला चुनाव भी मैं लड़ूंगा कि नहीं रहूँ।
नागरिकता संशोधन बिल CAB लोकसभा में पास हो चुका है और एनडीए की जो सहयोगी दल है Bihar में जदयू, जदयू ने इसे खुले तौर पर लोकसभा में सपोर्ट किया है। जो जदयू के लोकसभा में नेता हैं ललन सिंह, उन्होंने खुलेआम कहा है कि जदयू इस बिल के साथ खड़ी है। तो हमारे साथ कोचाधामन से जदयू के जो विधायक हैं मुजाहिद आलम साहब हैं, इनसे जानते हैं कि इनका क्या स्टैंड है। तो मुजाहिद साहब, CAB जो बिल जब से लोकसभा में जदयू ने सपोर्ट किया है, उसके बाद आपके उपाध्यक्ष PrashantKishor, फिर महासचिव जो हैं पवन वर्मा, उसके बाद एन के सिंह, जावे ये जौहर आज़ाद, इन लोगों ने पार्टी के खिलाफ स्टैंड लिया है। तो आपका इसमें क्या स्टैंड है?
जहाँ तक CAB Citizenship Amendment Bill और NRC का ताल्लुक है, मैं पहले ही से स्पष्ट कर दिया हूँ, ये मेरी राय कि मैं जो माइनॉरिटीज़ के सेंटिमेंट हैं, जो वीकर सेक्शन है, एस सी एस टी, उनके अनुरूप जो है CAB और NRC के खिलाफ मैंने अपनी राय जाहिर की है एक दिसंबर 2019 को बाटला हाउस के प्रोग्राम में। फिर वहाँ पर जो मीडिया के लोग, जो जामिया वर्ल्ड और दूसरे मीडिया के लोग थे, उनसे भी बातचीत हुई, उन लोगों ने भी सवाल पूछा तो मैंने अपनी राय जाहिर कर दी थी। फिर 5 दिसंबर को जब मैं A M U V C professor Tariq Mansoor साहब से मिलने गया था, मिलने के बाद वहाँ भी ई टी वी भारत और जो है और भी कई चैनल्स वो जो हमसे सवाल पूछे ए एम यू सेंटर के बारे में, NRC CAB में मैंने अपनी राय जाहिर की। और जिस तरह से माइनॉरिटीज़ लोगों का सेंटिमेंट है, वीकर सेक्शन एस टी एस सी का है कि CAB NRC से जो भी इन लोगों को परेशानी होगी। और जिस जहाँ तक Citizenship Amendment Bill का ताल्लुक है, सिटीजनशिप एक्ट 1955 में पास हुआ और उसी में ये संशोधन है, तो संशोधन में मैं मेरा इसलिए विरोध है मैं कि इसमें जो Article 14 है संविधान का, राइट टू इक्वलिटी, तो सबको बराबर का हक, तो इसमें ये कहा गया है कि धार्मिक रूप पर जो 6 माइनॉरिटीज हैं, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, हिंदू, सिख, ईसाई, क्रिश्चियन, पारसी, जैन, बुद्ध, तो इन लोग अगर को जो है अगर यहाँ पर वहाँ धार्मिक रूप से प्रताड़ित किया जाता है तो ये अगर हिंदुस्तान में शरण लेंगे और छः साल यहाँ रहेंगे, उसके बाद आवेदन देंगे तो इनको नागरिकता दी जाएगी। तो मेरा कहना यह है कि भाई इसी तरह से बर्मा में रोहिंग्या मुस्लिम को धार्मिक आधार पर उसको भी प्रताड़ित किया जा रहा है। श्रीलंका में जो है सिंहालिस द्वारा तमिल हिंदुओं को भी प्रताड़ित किया जा रहा है। चाइना में मुसलमानों को किया जा रहा है। उसी तरह पाकिस्तान में जो है शिया मुसलमानों को, तो उनका उन, उनको भी इस बिल में इंक्लूड होना चाहिए। यही मेरी राय है।
आपकी ये राय, क्योंकि आप गवर्नमेंट का हिस्सा हैं, आप एनडीए का हिस्सा हैं, तो आपकी ये राय क्या आपकी जो शीर्ष नेतृत्व है Nitish Kumar जी तक आपने पहुंचा है?
जी जी, एकदम पहुंचाया है। अभी हम लोग कल भी कई लोगों से, तनवीर साहब जो है माननीय विधान पार्षद हैं, खालिद साहब, नौशाद साहब और सारे लोगों से हमारी बात हुई है। हम लोग माननीय मुख्यमंत्री से मिलकर, ऐसे तो हम लोगों ने अपनी राय और भी पार्टी के शीर्ष नेतृत्व तक अपनी राय जाहिर जाहिर कर दी है और उनसे भी मिलकर इस पर जो है और बात करूंगा।
नहीं, जैसे पार्टी ने तो अपना स्टैंड जाहिर कर दिया है, तो आप लोग जो पार्टी लाइन से अलग जा रहे हैं तो क्या इसको पार्टी से बगावत नहीं माना जाए?
अब आप जो समझिए, मैंने तो अपनी राय रख दी है भाई, मैंने
तो अगर पार्टी अगर पार्टी अड़ी रहती है, क्योंकि शिवसेना और जदयू जो है इनका अहम रोल माना जा रहा है राज्यसभा में इस बिल को रोकने में, तो अगर पार्टी ऐसे स्टैंड पे अड़ी रहती है कि वो CAB के साथ रहेगी नीतीश Modi गवर्नमेंट के, तो फिर क्या आप आगे का क्या कदम रहेगा?
फिर हम लोग बात करेंगे, बस जो है शीर्ष नेतृत्व से बात कर, जो राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय मुख्यमंत्री Nitish Kumar से जी बात इस संबंध में CAB और NRC के बारे में बात करेंगे, फिर वो आगे फिर जो हम हम लोग उस पर कोई विचार करेंगे, कोई निर्णय लेंगे।
CAB को लेकर क्या पार्टी में कुछ टूट सकती है पार्टी, ऐसा लग रहा है अब अब जिस तरीके से PrashantKishor, पवन वर्मा, बड़े बड़े लीडर भी सामने आ रहे हैं अगेंस्ट।
अब ये इस बारे में अब इसमें तो मैं मैं मेरी उन लोगों से बात नहीं हुई, ये मेरी अपनी निजी राय है।
आपकी निजी राय क्या है कि कोचाधामन से क्या आप जदयू के साथ ही रहेंगे या अगर CAB पास हो आता है तो आप जदयू के खिलाफ चले जाएंगे?
मैं बिल्कुल स्पष्ट कर चुका हूं कि आने वाला चुनाव भी मैं लड़ूंगा कि नहीं रहूं।
अच्छा,
मैंने पब्लिक ने मुझे पाँच साल का मैंडेट दिया है, जिन सपनों को लेकर मैं यहाँ पर उतरा हूँ, अगर मैं उसको पूरा नहीं कर पाऊंगा तो मैं किसी भी पार्टी से, मैं बार बार सैकड़ों बार हजारों बार ये बात बोल चुका हूँ, फिर आज बोल रहा हूँ कि मैं किसी भी पार्टी से चुनाव नहीं लड़ूंगा, राजनीति को अलविदा कह दूंगा।
CAB अगर पास हो जाता है ये माना जाए कि आप राजनीति को अलविदा बोल देंगे?
अब ये हम नहीं बता, मैंने जो बताया, अब ये मैं तो बता दिया कि मैं अगर जो सपनों को लेकर चल रहा हूं, मैं इस मामले में बात करूंगा और मैं किसको अलविदा कहूंगा या राजनीति को, मैं तो सब स्पष्ट कर दिया, इसलिए इस मामले में और मुझे कुछ नहीं कहना है।
जदयू को अलविदा बोल देंगे अगर CAB पास हो जाता।
अपने बिजनेस को प्रमोट करना चाहते हैं तो Main Media से संपर्क करें।